नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel defence champion में। और गाइज आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं navy double A S S R examination I N S Valsura Jamnagar 7 July 2021 का एग्जामिनेशन फिजिकल पूरा का पूरा कंप्लीट रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। तो गाइज आप बने रहिए और आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है। तो गाइज जो कैंडिडेट्स ने शेयर किया है पहले सबसे पहले उसका दिल से धन्यवाद जो अपना कीमती समय निकालकर अपना रिव्यू शेयर किया है। यहाँ पर आप भी अपना रिव्यू शेयर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, व्हाट्सअप से कर सकते हैं, नंबर आपको दिए गए हैं स्क्रीन पर। और गाइज आप इंस्टा पे शेयर कर सकते हैं, किसी भी माध्यम से अपना ईमेल से अपना रिव्यू शेयर कर सकते हैं ताकि आगामी जो स्टूडेंट्स हैं उनको हेल्प मिल सके। चलिए गाइज मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूं, जो भी उन्होंने शेयर किया है, क्वेश्चन हो या फिर आपका फिजिकल रिव्यू हो या फिर आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स का प्रोसेस हो, तो वो ए टू जेड मैं बारीकी से आपको आज का बताने वाला हूँ।
तो गाइज़ आप देख सकते हैं सबसे पहले कैंडिडेट्स ने यहाँ पर भेजा, जय हिंद सर, मेरा एग्जामिनेशन कंप्लीट हो गया और मेरा पीएफटी भी क्लियर हो चुका है और रिटर्न का जो रिजल्ट है वो 30 जुलाई को आएगा। सबसे पहले मैं हम सभी ये जो बातें हैं मैं पहले वाली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। ये जो रिव्यू देखने को मिल रहा है वो भी गाइज़ आपको I N S Valsura Jamnagar का देखने को मिल रहा है। ये रिव्यू आज का ही है गाइज़ कि मेरा I N S Valsura Jamnagar Gujarat में था, यानी एग्जामिनेशन पीएफटी आज की डेट में 6 ए एम का रिपोर्टिंग टाइम था, यानी सुबह 6 बजे को रिपोर्टिंग था, 5 बजे ही एंट्री दे दी गई थी। 6 बजे का रिपोर्टिंग टाइम था लेकिन 5 बजे से एंट्री वो स्टार्ट कर दी थी। स्टूडेंट वो जल्दी ही पहुंच जाते हैं। आपका भी जो समय है रिपोर्टिंग का उस समय से आप पहले पहुँचने की पूरी कोशिश करें। ओके, पहले काला प्लेटर चेकअप किया गया, बाद में हाइट चेक की, बाद में कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन दिया गया उसका जो आपका चेकअप किया गया और आपका नेगेटिव रिपोर्ट है वो आपका कोविड नाइन्टीन सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपने फिलअप कर लिया होगा, वो आपको फिलअप करना होता है और कुछ जो डॉक्यूमेंट्स देते हैं वो आपको फिलअप करने होते हैं। ओके, और फिजिकल के लिए ऑन रिस्क सर्टिफिकेट का भी फॉर्म है वो फिलअप करवाते हैं, यानी कोई फिजिकल में कोई भी तकलीफ हो जाती है, कुछ भी हो सकता है, तो वो खुद कैंडिडेट्स का खुद कैंडिडेट उसके लिए जिम्मेदार होगा, वो आपको फॉर्म फिलअप करवाया जाता है। बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और हमें एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते समय जो मार्क लिखा था जैसे कि ब्लैक मोल, जो गाइज आप समझ गए होंगे कि आइडेंटिफिकेशन मार्क है वो आपका चेकअप किया गया और वो चेक करते डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ वो आपका चेकअप किया गया कि आपका बॉडी आइडेंटिफिकेशन जो भी मार्क दिया गया है वो है या नहीं है। ओके, ये चेकअप होने के बाद में वहाँ से प्लास्टिक की बैग देते हैं, उसमें हमारा admit card, COVID nineteen negative certificate, वो जो फॉर्म फिलअप करवाते हैं उसको स्टेपलर करके देते हैं और एग्जाम में आप कौन सी पेन से लिखोगे वो पेन चेक करते हैं और हमारे दो फोटो आप दो फोटो आपकी वहाँ पर लगती है तो वो आपको ले लेते हैं। ओके, अभी एक प्लास्टिक की बैग में रखवाकर हमारे बैग की टोकन देते हैं और हमारा सब सामान वो ले लेते हैं और हमें टोकन नंबर दे देते हैं। ठीक है, टोकन आपको दे देते हैं और टोकन आपको वापस देना होता है जब आपका सब कुछ क्वालिफाइड हो जाता है या फिर आप जो भी आउट वगैरह हो जाते हैं तो आपको वापस आते वक्त आपको टोकन वहाँ पर जमा करवाना होता है। गाइस इनका जो बैच था गाइस उसके अंदर टोटल 35 कैंडिडेट को लिया गया था। वहाँ फिर आपके पास ओनली टोकन नंबर बॉल पेन, जो स्टेपलर किया जो डॉक्यूमेंट्स है वही आपके पास रहते हैं। बाद में रिटर्न एग्जामिनेशन होता है, ओके। बाद में आपका रिटर्न एग्जामिनेशन हुआ, वहाँ पर आपको टाइमिंग देते हैं 15 मिनट का, ओके। बाद में पीएफटी होता है, ठीक है। आपको जो है एकदम बिल्कुल रेस्ट देते हैं गाइस रिजल्ट आने के लिए। उसके बाद में पीएफटी होता है। एक बैच में ओनली 30 से 35 कैंडिडेट्स की ही रनिंग करवाते हैं, 30 से 35 कैंडिडेट्स की रनिंग करवाते हैं। वहाँ पर आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन दिया गया है, हमारे बैच में 30 कैंडिडेट्स का बैच था, उसमें से 12 लोग रनिंग नहीं कर पाए। देखिए गाइस यहाँ पर जो हाई परसेंटेज वाले स्टूडेंट्स हैं ना, वो चले तो जाते हैं लेकिन रनिंग नहीं कर पाते, क्योंकि फिजिकल करना इतना आसान नहीं है। थर्टी में से ट्वेल्व जो स्टूडेंट्स है, बारह स्टूडेंट है, वो बाहर हो गए रनिंग के अंदर। उनको पुशअप और स्क्वेट्स भी नहीं करने दिया था, ओके, क्योंकि वो रनिंग में जो आउट हो जाएगा तो उनको फिर आगे का रोल ही नहीं रहता है, तो उनको स्क्वेट्स और पुशअप था वो भी उनको प्रोसेस नहीं करने दिया। यहाँ पर कोई भी मौका दूसरा नहीं दिया गया। जो कैंडिडेट्स रनिंग क्लियर कर देते हैं उनको रनिंग के बाद में पाँच मिनट का फिर से रेस्ट देते हैं और जो एक्सरसाइज करवाते हैं, ओके, ताकि आपका रूटीन बना रहे। हमारे बैच में पुशअप में एक सेकंड होल्ड करवाया था, मात्र एक सेकंड होल्ड करवाया था। मैंने आपको बताया कि आप अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम वहाँ पर नहीं होगा, ओके। और डाउन और फास्ट है वो जल्दी जल्दी काउंट, जल्दी से जल्दी काउंटिंग करवा के सारा प्रोसेस उन्होंने कंप्लीट कर दिया। स्क्वेट्स में वो लोग पूरा नीचे तक बैठाते हैं, तो वो तो मैंने आपको पहले से ही बता रखा है, ओके। बाद में वो लोग नंबर चेक करते हैं कि कौन कौन नंबर पास किया है पीएफटी एग्जामिनेशन के अंदर, पीएफटी आपने किस किस कैंडिडेट्स ने क्वालिफाइड किया है उसका इन्फॉर्मेशन चेक करते हैं। उसके बाद में आपका आगे का प्रोसेस होता है। उसके बारे में पूछा कि एग्जाम लेवल कैसा था, तो उन्होंने बताया है एग्जामिनेशन जो लेवल था बिल्कुल मीडियम था, ओके। कोई क्वेश्चन याद हो तो मैंने पूछा, काफ़ी स्टूडेंट्स का डिमांड रहता है क्योंकि ऑफलाइन में सब कुछ साथ होता है ना, थोड़ा बहुत तो इधर उधर से जो स्टूडेंट है थोड़ा सा बेचैनी महसूस करता है और इसे उसको फील होता है, तो उसकी वजह से क्वेश्चन वगैरह भूल जाता है, ओके। लेकिन फिजिक्स में न्यूमेरिकल क्वेश्चन से दो से तीन थे, मैथ्स का पेपर थोड़ा सोच समझकर करने जैसा था। आपको मैथमेटिक्स का सजेशन दिया है कि पेपर है वो सोच समझकर करने का दिया है, जो इनके बैच में था उनके अकॉर्डिंग इन्होंने बताया है। जीके का पेपर ईजी था, इंग्लिश का भी ईजी था। जीके में मेरे एक क्वेश्चन था कि Navy में जैसे कैप्टन की रैंक होती है वैसे ही आर्मी में कौन सी रैंक होती है, सब कुछ आपको पहले से मैंने करवा रखा है। ज़्यादा फेट है वो किस में होता है, ऑप्शन थे आप मैथ ने मैथ में प्रायिकता के क्वेश्चन नहीं आया था हमारे बैच में, इनके बैच में प्रायिकता से क्वेश्चन नहीं था। और इनका बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने अपना कीमती समय निकालकर अपना रिव्यू शेयर किया। आप भी अपना रिव्यू शेयर कर सकते हैं, जो आपको स्क्रीन पे नंबर दिख रहे हैं उस पर आप अपना रिव्यू जरूर शेयर करें गाइस, ताकि आगे आने वाले स्टूडेंट्स को हेल्प मिल पाए। और किसी भी स्टूडेंट को कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। मेडिकल आपका होने वाला नहीं है, जो आपको एक कार्ड दिया जाता है जो क्वालिफाइड हो जाता है, जो कल मैंने आपको दिखाया था वही सेम प्रोसेस है, तो बार बार दिखाने का कोई उसका ताल्लुक नहीं है। तो आप सभी कैंडिडेट्स जो क्वालिफाइड करते हैं आपका रिटर्न और फिजिकल, तो उन सभी कैंडिडेट्स को मिल जाता है एक कार्ड। उसके अंदर इंफॉर्मेशन होती है कि आपका यदि आप क्वालिफाइड करेंगे फाइनल मेरिट लिस्ट के लिए, जो फाइनल मेरिट लिस्ट है गाइस वो आपकी तीस जुलाई को आने वाली है, जो कि इंडियन Navy की ऑफिशियली वेबसाइट पर आ जाएगी। तो आपका स्टेट का कट ऑफ लगेगा और कट ऑफ इस बार बहुत ही कम जाने वाला है। मैं आप सभी कैंडिडेट्स को बता देना चाहता हूँ, जितना आप सोचोगे उतना कट ऑफ नहीं जाएगा। ओके।
इसके साथ साथ आपका एयरफोर्स का एग्जामिनेशन भी आपने Navy का क्लियर कर लिया है, पीएफटी और एग्जामिनेशन, तो बहुत बहुत आपको बधाई हो। और गाइस आप इंडियन एयरफोर्स की तैयारी को बेहतरीन बनाने के लिए परीक्षा ऐप पर टेस्ट सीरीज लगा सकते हैं। आपको टाइम मैनेज करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है तो उससे आपको पता चलता है कि आप कितना टाइम में कितना क्वेश्चन कर पाते हैं। तो उसके लिए बेहतरीन टेस्ट सीरीज और लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित एग्जामिनेशन पर तो गाइस आपको परीक्षा ऐप पर मिलेगी। एयरफोर्स एक्स ग्रुप हो या एयरफोर्स वाई ग्रुप हो या बोथ एक्स एंड वाई हो। परीक्षा ऐप को डाउनलोड करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप हमारा कूपन कोड यूज करेंगे चैंपियन फिफ्टी, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, तो आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। इसमें किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम आती है तो आप हमें सोशल मीडिया के माध्यम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो जरूर पसंद आया है। यदि वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। और गाइस आपने अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डिफेंस चैंपियन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो के नीचे जो रेड कलर वाला सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसको प्रेस कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आगामी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंच पाए। और आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट जो अपडेट है सबसे पहले आपको वहीं पर देखने को मिलता है। और गाइज आपने इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर सकते हैं, आपको कोई पर्सनल डाउट हो तो वहां से मेरे से क्लियर कर सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो। आप भी अपना रिव्यू जरूर शेयर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। आपका दिल से धन्यवाद।